नमस्कारम। ईश्वर ने अद्भुत चीज़ बनाई है औषधि, जिसका रंग रूप गुणधर्म स्वभाव हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों वर्ष पूर्व जो था वही आज भी है। इंसानों की तरह बदलता नहीं है। आज मैं बात करने वाला हूँ कौच के बीज के प्रयोग के बारे में। कौच के बीज का प्रयोग मुख्य रूप से उत्तेजक, स्तंभक और वीर्यवर्धन के लिए किया जाता है। उसके साथ साथ योनि शिथिलता, योनि दुर्बलता, नपुंसकता, शीघ्रपतन, योनि शिथिलता, योनि संकुचन के लिए किया जाता है और वात पित्त शमन के लिए भी किया जाता है। कौच के बीज भारत के हर राज्य के हर प्रांत में मिल जाता है, यहाँ तक कि आपके बारी में भी आसानी से मिल जाएगा अगर आपके आसपास जंगल हैं तो। कौच के लता में वर्षा ऋतु में पुष्प लगना शुरू होता है और शरद ऋतु में फल आ जाते हैं। कौच का फल पाँच से छः इंच लंबा होता है और काला होता है, जिसका सब्जी भी बनाया जाता है। उसके अंदर चार पांच गिरी होते हैं, जिसको सुखाकर उसके छिलका उतारकर कौच का चूर्ण तैयार किया जाता है। यह एक लंबा प्रोसेस है, इसके बारे में एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। कौच के बीज के कई सारे प्रोडक्ट आपको बाज़ार में मिल जाएंगे, जैसे बांदरी गुटिका, वृद्ध दंड चूर्ण, जैसे कौच के पाक। इन सभी चीज़ों का आप अपने शरीर के प्रकृति के अनुसार प्रयोग करेंगे तो ये जितने भी सेक्सुअल डिसऑर्डर संबंधित समस्या हैं उनसे आप मुक्त हो जाएंगे। देखिए, दुनिया में जितने भी लोग हैं सभी लोगों को आयुर्वेद के दृष्टि से तीन भागों में बांटा गया है, वात, पित्त, कफ। आप अपने पड़ोस में जो भी वैद्य जी हैं या अपने गांव में शहर में जो भी वैद्य जी हैं उनके पास जाकर आप अपने शरीर के प्रकृति को जानें। आप अपने शरीर के प्रकृति को जानेंगे, अपने शरीर के प्रकृति के अनुसार आपको औषधि लेना है या फिर अपने वैद्य जी से बनवाना है, या तो अगर बनाना चाहते हैं तो मैं उसके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। नमस्कारम।